बूर्णिक स्परेंट्स मैं धीरे सल्व आज मैं आपको साइन्स परहने जा रहा हूं क्लास शीक्स और चैप्टर 6 तो क्लास 6 में चैप्टर 6 आप लोग निकालिए चेप्टर 6 का हेडिंग है आपका चेंस अराउंड अस जैसे की आपको ब्लेक बोड़ पर भी हम देती हैं तो आप पहले गुट निकालिए और देखिए अपने चेप्टर को चेंस अराउंड अस का मतलब हो गया चेंस मेंस होता है बदलाब अराउंड हमारे चारो तरफ तो हम लोग दिखते हैं कि बदलाब कैसे होता है चारो तरफ इस चेप्टर में यहीं पढ़ना है चेंस के बारे यानि बदलाब के बारे में कैसे बदलाब होता है इसके बारे में चेप्टर पढ़ने से पहले आपके blackboard पर कुछ word meaning दिया गया है, इसको आप लोग गर से देखिए, इसको देखने से आपको समझने आएगा, और इस चेप्टर में हम लोग को जानना क्या है, go heading यहाँ पर दे रखने हैं हम, जैसे first number में आपको जानना है chance, याई चेंज होता क्या है, कि यह change होता क्या है, उसके बाद है classification of change, physical and chemical change, slow and fast change, difference between physical and chemical change, how change occur, change counts by hitting, उसके बाद है application of expansion and contraction in solid, liquid and gas, तो इस चेप्टर में मूल रूप से हम लोग इतना ही पढ़ने जा रहे हैं, तो हम लोग पहले शुरू करते हैं, number one से chance, यानी बदला, आखिर यह है क्या, थोड़ा सा आप अपने books में देखिए, कि कहता है, in our daily life, we observe many changes around us, for example, changing weather, occurrence of day and night, cooking food, pluming of flowers, burning of wood, etc. Everything in this universe undergoes a change, during a change, there are power of change in shape, size, position, color, state, internal structure, etc. कहता है कि हमारे, हम लोग अपने daily, यानी रोज के जीवर में देखते हैं, कि चारों तरफ changes होते रहते हैं, बल्लाव, होते रहते हैं, जैसे मौसब बदलता है, धीनिराथ बदलता है, आपका खाना बनाने से चिंध होता है, फूल का खिलना, इस तरह से जितनी भी चीज है हमारे आस-पास, वो बदलते रहते हैं, इसी को change कहा गया है, काता है, change take place in our body as well, increase in height with growth of hair and nails and ability growing into and adult are some of the change that take place in human beings. इंफेक्ट, change happen around us all the time. काता है की change यानि बदलाव हमारे सरीप में भी होता है, हमारे बाल बढ़ते हैं, नाठीफोंड बढ़ते हैं, हम लोग बढ़ते हैं, एक बच्चा बढ़ते बढ़ते बरा हो जाता है, हम लोग बदले होते हैं, मोटे हो जाते हैं, या मोटे हैं, हो जाते हैं तो इस तरह से चेंज जो है हमारे सरी के अंदर भी होते रहता है कहता है there are various reasons for changing taking place बद्राव की बहुत सारे कारण हर जैसे day and night requires due to the rotation of the earth प्रिथी का rotation परिकर्मा के कारण दीनवाथ होता है balloon grows bigger in size when air is blowing into heat जब हम गुबारा में air भनते हैं तो वो बड़ा हो जाता है paper when heat is absorbed in large amount जब पर को ज्यादा गर्म किया जाता है तो वो जलने लगता है मुल्टर बटर चेंज्टू स्वली डूट्यूट को की sorry cooling when kept in the refrigerator जब हम मखन को refrigerator freezer में रखते हैं तो क्या हो जाता है liquid से solid यानि ठोस रूप में बदल जाता है जम जाता है उसी तरह से काता है कि देखते हैं हम लोग की पानी को रखते हैं टाइस्क्रीन में बदल जाता है वो ठोस solitude होता है तो इस तरह से change होते रखता है अब काता है every change is an effect of a cow such as heating, folding, mixing, burning जितने भी बदला होते हैं वो होते हैं गर्म करने से, मोरने से, मिलातने से, जलाने से तो यह सब कारण होते हैं आपका change का अब आपका है दूसरा यह तो अभी आप change के बारे में जाने कि change होता गया है कहां कहां होता है हमारे सरी में होता है आसपास भी होता है तो change को जाने अब आपका दूसरा नमबर है सेकेंट में classification of change यानि बदलाब के यह classification किया है और गर्म किया है आपका बदलाब का तो यह कैसे होता है तो यह क्याता है रिवेजिवाल इन इरिवर्जिवाल चैंट्स यानि रिवर्जिवाल नहीं हो सकता है जिसका उसको with अ कते हैं यानि ओल एक दे Gibson सिंपल में समझ सकते हैं कि रिवर्जिवल है क्या तो जिसको परिवर्थम जिसका परिवर्थम हो सकता है इसका नहीं सकता है प्लिवर्टम उसके आटार आटिर्टी में तो वो ई-revergival है जैसे रीवर्जिवल में देखिए जै काता है डाचेंज विट कैंडी इसली रीवर्जिवल हो गया कि देखिए ठीवर्जिवल जैज जिसको अशानी शे अभी बता है कि चेंज बद्राव किया जा सकता है हो सकता है बद्राव असानी रूप से उसी को री रीवर्जिवल चेंज करते हैं ऐसे एक्जामपल दिया है कि अंगरा से इंते रिधोलग आपका बड़क को फिर से पानी में बदलना ये क्या हो छाक है रिवर्जों चेनि लिगा तो सिंपल आप रिवर्ज ओं शमग गहें अब आहे ए घय करने जैसे करता है बॉन इंड downstream paper उध यह ब sy di seeing जब हम लोग दर आज केनोट भी कवर्टेंट बैग इंटू पेपर को जला ज्राद यह तो क्या होजाता है राक बन जाता है क्या उस जले हुए राक को फिर से हम पेपर मना सकते हैं नहीं बना सकते हैं तो यह एक्जंप्ल क्या होगा इंटी रिवर्जिवर का यानि ओ तो इसको अब देखिए काता है एजिंग आफ लिविंग्स वी तैननोट में एंड ओल्ड मैं अचाइड बाइनी मेथवड कुछी भी हम कर ले किसी बुड़े आदिम को हम फिर से बच्चा बना सकते हैं नहीं बना सकते हैं तो यह भी एक क्या होगा यह रिवर्जीवल चेंज हो लिया नहीं पडिवर्थन होने वाला इसी करा से रस्टिंग ऑफ आईरन में अगर जंग लग जाए तो इसको बचाना प्रसा मुश्किल होता है अब आते हैं हम लोग तो आपको दूसरा नंबर क्लासिफिकल फिकेशन अफ चेंज अभी द्याने अब थ्री नंबर गेर पढ़ते हैं फिजिकल एंड केमिकल चेंज यानि बहुत तकी और रसानी पढ़िवर्ता इसके बारे में पखना है तो फिजिकल चेंज गया है पहले इसको देखते हैं दचेंज इन विच नो निव सबस्टेंज इस परमेंट इसको फिजिकल चेंज अगर बदलात करने से कोई नया चीज नहीं बनता है तो उसी को कोई नया चीज नहीं बनता है तो उसी को फिजिकल चेंज कहा जाता है और देखिए चेंज इसको देखिए चेंज जब दो बसको अपो परिवर्तन करते हैं तो एक उसमें नया तत्र निकल जाता है इसी को केमिकल चेंज कहा जाता है अब कहता है केमिकल चेंज आर जनरली आजी वर्जिवा यह क्या होता है केमिकल जो है अब केमिकल चेंज वो अधित्तर क्या है परिवर्तन योग नहीं होता है इसको नहीं बदला जा सकता है अब फिर आए यह जैसे बर्निंग औप उड्ट, कुकिंग औप चपाटी, कॉलिंग औप मिल्क, रस्टिंग औप आइडन आर्सव इंजांपल ऑफ केमिकल चेंज जैसे लकडी को चला देना, आपका रोटी बना देना, दूद का दही बना देना यह सब क्या है केमिकल चे यह बहने, चला देना तो यह कैसे है इसको देखे, बना देना दूद चूमेर्न औप औप सब्सक्राइब करने के बाल तब वो जलता है जलने से क्या होता है जलने के बाद वो उसकुल निकालटरा है तो इस तरह से करवा डाय एकसाइड निकाल राख है तो छेंड नयाभण गया तो यह थी आपका क्या है यह आपका ह terra केमिकल चेंज का ही एक जांपल है अब चेंज जो है दो तरह से होता है नंबर फोर में देखिए कि सलो एंद फास्टी जेज दो तरह से होता है एक होता है घले जल्दी से बदनना तो फेले आते हैं शुलो चेंज के बारे में चाने थे हैं. अब चेंज देखेंज प्लेस अबर ए लॉं टाइम और तेक लॉं टाइम टॉपर इस नौन अज शुलो चेंज. सम एजांपल ऑफ शुलो चेंज आज प्रिपिटिंग अब टूट्स, एबिलिग अब टूट्स, ग्रोथ आपके प्लांट प्रम सीट्स, ग्रोथ आपके मैं प्रम बेवी, रस्टिंग अपाया, कहता है कि वह बस्त, मने जो बदला हुने में बहुत समय लगे, जल्दी नहीं होता है, बहुत समय लगता है, उसी को सुलो चेंज कहते हैं, यानि जैसे फल का पकना, फल, उसके बाद है, बीज का और लोगे में जन्ग लगना, यह सब जल्दी नहीं होता है, यह सब होनी में समय लगता है, एक बच्चा को बढ़ा होनी में समय लगता है, एक फल को पकने में समय लगता है, तो यह क्या हो गया, यह हो गया अपका सुरो चेंज, अब आते हैं, फास्ट change के बारे कर, a change that takes place in instance, or over a short period of time is called first change, some examples of first change are melting of ice, burning of candle, rusting of pecus, जो जल्दी से अपना रूप बदल दे, उसको फास्ट चेंज कहा जाता है, जैसी बर्ब का गल्ना, मुवत्ती का जनना और पताके का फूटना, यह जल्दी हो जाता है, तुरंथ हो जाता है, इसलिए इसको क्या करते हैं, फास्ट चेंज, अब आते हैं, आपका, slow and fast change के बाद, आपका 5 नंबर है, difference between physical and chemical change, यानि physical होत्य की जो हमारा मूल रूप है, उसका और रसायनी परिभरतन क्या है, इसमें क्या आंतर है, तो पेज नोबर 65 में, आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर है difference between physical and chemical change, तो जैसे इसको हम बता लेते हैं, कि physical change करता है, and no new substancy is formed, and chemical change में करता है, and new substancy is falling, यानि physical change में नया नहीं बनता है कोई चीज, और chemical में क्या होता है, नया कुछ बन जाता है, example में आप लो कैसे नया बनता है, अभी पड़े है, and use, करता है physical change, usually it is temporary change, no change in the composition of the substance takes place, it is mostly river river, heat or light may or may not be given, or out or absorbent, तो chemical change में कहता है, कि ये temporary नहीं होता है, नो कोई भी इसमें composition में स्विक रूप नहीं हो पाता है, ये क्या है, आपका परिवर्टन सील है, और ये इसको गर्म करने से, इसका, ये ये तो या मिल सकता है, या नहीं भी मिल सकता है, लेकिन ठीक, chemical change में इसके बिपरित होता है, इत कहता है, a new substance is formed, बता दिया है, it is permanent change, chemical change जो होता है, वो पर्मानेट होता है, वो खिर से नहीं change हो सकता है, change upward in the composition of substance, और जो बस्तु का जो मिश्वन होता है, उसी रूप में ये बदलता है, और करता है, it is irrevergible, यह जो है, upper button seal है, heat or light is released or absorbed, या तो गर्म करने से वो ये absorbed प्रोखे जाता है, या वो निकल जा सकता है, तो यह था आपका difference between physical and chemical change, अब आते हैं, six number में, कि हाव चेंज बदलता, या नि चेंज होता कैसे है, चाहे हो physical हो या chemical हो, physical change हो या chemical change हो, तो यह दोन चेंज होता कैसे है, तो आईए देखते हैं, let us discuss several ways in which change can cause बदलते हैं, they are by applying force, by mixing, by heating, by mixing and heating, तो हम लोग जो है, किसी भी बस्तु को chemical या physical change होते देख सकते हैं, तो कैसे होता है, तो यह होता है, उस पर applying force, उस पर जोर लगाने से, कोई बस्तु का आकार, आकिर्थी उसका बदल सकता है, उसके वाद है by mixing, उसको मिला दिने से, अगर माल गया जाए कि चीवी और पाणी को एक साथ मिला दिये तो एक तीसल उसमें भी आपका change हो गया, पाणी में बिल जाता है, तो वो हो गया mixing, इस तरह से वीचेन होता है by heating, जैसे पानी को ही गर्ण करते हैं, तो हीट हो करके जा बन जाता है, तो इस तरह से भी उसका आकार बदल गया, और है by mixing and pitting, जैसे नमक को और पानी को मिलाते एक साथ, तो मिल जाएगा उसमें, और उसको गर्ण करेंगे तो क्या होगा, आप लोग समझ सकते हैं, तो ये by applying force, by mixing, by hitting, by mixing and hitting, ये जो है, इतना ही कारण होता है किसी भी बस्तू के change होने का, और हम लोग आते हैं, चेज कालगवाई hitting, seven number one, की कैसे hitting करके, किसी चीज को गर्ण करके हम लोग, इसको change कर सकते हैं, वो इसके बारे में जानना है, तो देखिए, पिल नेमर six, six, when we hit any object, it gets affected in one or the other way, some of the ways in which it affected our object are approach, काता है, कि हम जब किसी बस्तू को गर्ण करती हैं, तो गर्ण करने के बाद, जिसी चीज को हम गर्ण करते हैं, उसमें कुछ परिवर्टन होता है, तो कौन सा परिवर्टन होता है, वो देखिए, तो वहां देखिए, तो वहां देखिए, one way, कि no change in sap and size on hitting, किसी बस्तू को कोई ऐसा दी है, जिसको गर्ण कर्मेंसे, उसका पोजा कार्ण में बजलाब नहीं होता है, जैसे, कबता है, विए विए अचापाथी on a tawa, it gets hot, hot, but does not chill itself, as strict, अगर हम किसी रोटी अगर बनाते हैं, उसको तावा पर गर्ण करते हैं, तो क्या होता है? वो फूता है, सीजी जाता है, लेकिन क्या, रोटी का आकार बदलता है? नहीं बदलता है? तो उसका अब देखिए, दूसरा काता अगर हम किसी चीज को कुकर में गर्म करें तो क्या कुकर का अकार बदलता है तो क्या को देखिये जिसको गर्म करने से और ठंधा करने से उसका बदलता है इसके बाले में अभी आपको बदलता है कि हो सारा ऐसा चीज है जैसे आपको वटर ले जिए जिए आपका बदलता है आत्र लज लोगी चीज या इसा गर्म करने से उसका आकार बदल सकता है और थी नॉंबर में है ट्ञिंस विंट्वर्म ओन इतंग इसा भी कुछ है जिसको हम कि क्या घंड करते हैं तो क्या होता है वो जल जाता है करा है कि कौल एक ग्लसमी करने पर जलता है जैसे तक है ग्राइग ग्रास है यापका ड्राइगास बॉल्ड फास्टर जनंग और धी लिगें और कता है कि कोईला के अप इच्छा, एक्जाम्ट कता है कि केज़ें veild gas gas won faster than coal and a log of coal. एक लगड़ी का जो ँ अपिन में वहता है, लगड़ी मन के चलिए, मोटा लगड़ी! और क्वेला के अप इच्छा, केपर जो है, करन होने से या gas, चदर ज़ता है. अब है कि नंबर हो गया है आपका सेवने पर अब एट नंबर में आके हैं अप्लिकेशन और एक्सपेंशन एंड कॉंट्रेक्शन अब काता है कि अब का कोई भी चीज का कोई भी बस्तु का फैलाव भीस्तार कैसे होता है और कोई भस्तु कैसे फैला हुआ हुआ है तो शिकूर जाता है इसे के बाले में अब जाना है काताया, अरताया इरन इरने ह प्रूम प्रूम प्रूमीर है बहुत, और अले में प्रूमीक 2025 प्रूमी प्रविक प्रूमी क्या है, झेफ जब प्रूमीर है तुट it contracts the fit tightly on the handle the fit of the metallic ring to the wooden base of the wheel of blocker can be done in the similar manner is the key that the front line can be on the board of the package to the detail is in the building of the original करता है वह लोहागारी चक्का को कसके पकर लेता है तो अब करता है तो यह क्या हो गया आपका फैलाव हो गया और संकुचन दुनों इस तरह से यह सॉलीड का तो गया कि dispensers are and contraction in solids यह मनें यह ठोस वस्तु का कैसे थ्लाव अससर्व नुचन होता है इसके वार वह पढ़ने और आते हैं कीशन का प्रिक्वीड यांकि कश से थ्थैलाव या समुचन होता है इसके बार जाना का तो देखिए ताह थाधा दैट लिकुट्स xpand on heating is used in thermometers in in many thermometers घृ महर्म मेघ थिसा रिष यह स्वेहादी है स्वेहाद नियाँ सीनिल मुठीर ALसे में can be filled, falling, a sink falling. कहता है कि हब जब thermometer को गर्म किया जाता है तो इसमें जो मर्करी होता है वो उपर आ जाता है और जब तो इस से हम को temperature का पता चल जाता है कि कितना है और जब उसी को ठंधा किया जाता है तो उसका प्रतरी फिर से क्या होता है नीचे चला आता है पाला तो जब थर्मामेटर का पाला नीचे चलाता है को लगता है कि वो क्या हो गया उसका लेवल नीचे आ जाता है तो यह भी क्या हो गया की लिक्विड का फैला और संपूचल दोनों यह एक्जांपर में बताता है अब परते हैं इसके स्पेंशन और कॉन्तर इंगा सुन्थ पते पकलो कि इस प्रेश ब्लतर क्विंट पते हैं मां टॉल नॉटन धूर्ट बार बार कि एक बार्लून को कि अगर अगड़ वालून को हम किसी बौतल के मुंह ने फुलेट हाक जिसमें भग कर नहीं हो उसके मुंह के सामे लिल ए उस बैलून को बांदे और मिचे से बदोल करें तो बोतल में यह और जब फिर उसी को हम ठंडे जगा पर रखें तो क्या होगा वह वोतल दीड़े ठंडा आप है उसको भी ठंडा कर देगा और अपने तरब फिच लेगा पे लगा आप देखें कि आप जब साइकिल ज्यादा दे तक रूप में रख लेते हैं तो कभी-कभी वह आवाज कर जाता है कि गर्ण होने से उसका हवा जो है फेलता है और जब इसको ठंडा देगा पड़ ले जाते हैं तो वह शिकूर जाता है इस तरह से आप देख लिए कि चेंज जो है गैस में होता है गैस भी फैलता है और शिकूरता है तो इस तरह से आप अब आते हैं एक चीज़ आप जालिए कि चेंज कार्वाइं निक्सिंग एंडिटिंग यह तो बता गिया है कि मिला देने से और गर्म करने से भी चेंज होता है तो बच्चों अभी आप इस चैक्टर में चें है करने कीज़ घरिशख विद्बच से हमारे अंदर होता है हमारे आसपास होता है तो तो बच्चो इस word meaning के help से आप इस chapter को फिल से वीडियो देखते हुए अच्छा से study कीजिए हमें उमीद है कि इस chapter को आप अच्छा से समझ जाएंगे next video में फिल हम मिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद